सो हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Semester में। मैं हूं अमृत राय और आज हम डिस्कस करने वाले हैं बीकॉम 3rd semester exam का जो Company Law फर्स्ट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है जो 2022 में पूछा गया था उसके विषय में। और ये जो क्वेश्चन पेपर है इसमें हम सारे के सारे जो 40 एमसीक्यूज़ हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे, उनका सभी एमसीक्यूज़ का आपको सोल्यूशन देंगे। और एक सबसे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आप सभी के लिए, जब आप इस एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो 3rd semester का सिलेबस है वो डेफिनेटली डिफ़िकल्ट है, बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है उन बच्चों के लिए जो बच्चे केवल बीकॉम कर रहे हैं। जो बच्चे बीकॉम के अलावा कोई प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा आसान हो सकता है, जैसे सीए या सीएस, लेकिन जो बच्चे केवल बीकॉम कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही नया सब्जेक्ट है बीकॉम 3rd semester का। और आप सभी से दरख्वास्त करना चाहेंगे, अभी भी वक्त गुजरा नहीं ही अभी नहीं है, अभी भी आपके पास समय काफ़ी है। आप अगर चाहें तो अभी भी अपने आप को सेमेस्टर एग्जाम के लिए काफ़ी बेहतरीन तरीके से तैयार कर सकते हैं। और आप सभी को पता है कि कैसे आप तैयार कर सकते हैं। तैयार होने के लिए कुछ नहीं करना है आपको, सबसे बेहतरीन विकल्प आपके मार्केट में सबसे बेहतरीन विकल्प जो है वह है आपका सारथी, जो हमेशा से ही आप सभी के इस सेमेस्टर के महाभारत के युद्ध में आपका साथ देता हुआ आया है और आपने खुद इसकी तारीफ की है। तो किस चक्कर में पड़े हैं आप, क्यों इधर उधर भटक रहे हैं आप? जाइए Target Gurukul Mobile App को डाउनलोड करिए और ज्वाइन करिए सारथी को। जैसे ही आप सारथी को ज्वाइन करेंगे तो उसमें आपको मिल जाएंगे complete lectures, MCQs, PDF notes plus doubt solving session. इतना कुछ आपको मिलेगा जस्ट एट 199। तो सबसे पहले जाइए Target Gurukul Mobile App को डाउनलोड कर लीजिए और सारथी को ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद आपके सेमेस्टर की जितनी भी चिंता है वो आज से खत्म हो जाएगी पूरी तरह से। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, a company incorporated by the act of parliament is. Hindi में संसद के अधिनियम द्वारा निगमित एक कंपनी है। तो हमने आपको बताया है लेक्चर में, ये लेक्चर यूट्यूब पे भी अपलोड है, ऐप वाले बच्चों को भी पता है कि कोई भी कंपनी जो पार्लियामेंट के किसी स्पेशल एक्ट से बनाई जाती है, लेट मी रिपीट, कोई भी कंपनी जो पार्लियामेंट के किसी स्पेशल एक्ट से बनाई जाती है उसे हम स्टेट्यूटरी कंपनी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टेट्यूटरी कंपनी कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एलआईसी बनाई गई है एलआईसी एक्ट 1956 से। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एसबीआई बनाया गया एसबीआई एक्ट 1955 के को पास करके। जैसे हमारे इंडिया में सेबी बनाया गया है सेबी एक्ट 1992 को पास करके। मतलब जितनी भी कंपनीज एक स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनाई जाएंगी वो सारी की सारी कंपनीज को हम स्टेट्यूटरी कंपनी कहेंगे, संवैधानिक कंपनी कहेंगे। अगला है question number second, on registration the ROC will issue the certificate of incorporation form.
हिंदी में पंजीकरण पर आरओसी फर्म के में निगमन का प्रमाण पत्र जारी करेगा। किस किस फॉर्म में निगमन का प्रमाण पत्र जारी करेगा? तो जब भी आप रजिस्ट्रेशन ऑब्टेन करते हैं आरओसी से तो आपको आईएनसी 11 में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलता है। किसमें मिलता है? आईएनसी 11 में आपको रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट मिलता है, यानी इसका आंसर हो जाएगा B, that is INC 11। अगला है question number 3, application for name approval of a company is to be made to. Hindi में कंपनी के नाम के अनुमोदन के लिए अनुमोदन निम्नलिखित को किया जाता है, यानी कंपनी का अगर आपको नाम अप्रूव कराना है तो आप किसको एप्लीकेशन देते हैं? तो याद रखिएगा दोस्तों, हमेशा कंपनी के नाम के अप्रूवल के लिए हमेशा से ही एप्लीकेशन रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को दिया जाता है, यानी कंपनी रजिस्ट्रार को दिया जाता है। अगला है question number 4, which document to be file with the registrar of company for incorporation. इसमें से कौन सा ऐसा डॉक्यूमेंट है जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास फाइल करना पड़ता है जब आप अपनी कंपनी को इनकॉर्पोरेट करते हैं या रजिस्टर करते हैं? तो याद रखना दोस्तों, जब भी आप अपनी कंपनी को रजिस्टर करेंगे तो आपको एक मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा, फाइल करना पड़ेगा आरओसी के पास, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन को भी फाइल करना पड़ेगा और एक डिक्लेरेशन भी फाइल करना पड़ता है। यानी ये तीनों चीज़ें आपको फाइल करनी पड़ती हैं, memorandum of association, articles of association, declaration. ये तीनों की तीनों चीज़ें आपको जब भी आप किसी कंपनी को रजिस्टर करने जाते हैं, इनकॉर्पोरेट करने जाते हैं, तो ये तीनों की तीनों चीज़ें आपके आरओसी के पास फाइल करनी पड़ती हैं। हिंदी में देखते हैं, निगमन के समय कंपनी के रजिस्ट्रार के पास कौन सा दस्तावेज दाखिल करते हैं? तो निगमन के समय पार्षद सीमा नियम, पार्षद अंतर नियम, घोषणा, ये सभी के सभी जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, ये तीनों के तीनों डॉक्यूमेंट्स आप आरओसी के पास फाइल करते हैं। चाहे वो पार्षद सीमा नियम की बात करें, पार्षद अंतर नियम की बात करें या घोषणा की बात करें, ये सभी के सभी जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपको अपनी आरओसी के पास फाइल करने पड़ते हैं in order to get your company registered, यानी आपकी कंपनी को पंजीकृत करने हेतु। अगला है question number 5, which section of Companies Act 2013 deals with definition of a company. मैं आपसे बार-बार कहता हूं कि एक से दो क्वेश्चन पक्का सेक्शन से आएगा, तो याद रखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं, जैसे पब्लिक कंपनी को कहाँ डिफाइन किया गया है, प्राइवेट कंपनी को कहाँ डिफाइन किया गया है, वन पर्सन कंपनी को कहाँ डिफाइन किया गया है, कंपनी को कहाँ डिफाइन किया गया है। तो कंपनी को डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 सबसेक्शन 20। कहाँ डिफाइन किया गया है दोस्तों? सेक्शन 2 सबसेक्शन 20। अगर हम प्राइवेट कंपनी की बात करें तो प्राइवेट कंपनी को डिफाइन किया गया सेक्शन 2 सबसेक्शन 68, याद रखिएगा। अगर हम पब्लिक कंपनी की बात करें तो पब्लिक कंपनी को डिफाइन किया गया सेक्शन 2 सबसेक्शन 71। और अगर हम वन पर्सन कंपनी ओपीसी की बात करें तो उसको डिफाइन किया गया सेक्शन 2 सबसेक्शन 62। यानी जो डिफिनीशंस हैं कंपनीज के वो किस सेक्शन में दिए गए, इससे क्वेश्चन एक पक्का बनेगा इस बार भी। हो सकता है इस बार पब्लिक कंपनी का आए, हो सकता है कंपनी का ही आ जाए। तो याद रखना दोस्तों, कंपनी को डिफाइन किया गया सेक्शन 2 सबसेक्शन 20 में। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन हो जाएगा C, that is section 2 subsection 20। आगे देखते हैं अगला question number six, share holders receive from the company. तो आपको पता ही है कि जो भी आपकी कंपनी के शेयर होल्डर्स होते हैं, अंशधारक होते हैं, उनको कंपनी डिविडेंड देती है, यानी लाभांश देती है। अब ये डिविडेंड क्या होता है? Dividend is the nominal part of profit. क्या होता है dividend? Dividend is the nominal part of profit. अगर कंपनी एक करोड़ का प्रॉफिट कमाती है तो उसमें से कुछ हिस्सा शेयर होल्डर्स को दे देती है, उसी को हम डिविडेंड कहते हैं। तो dividend is the nominal part of profit which is distributed among the share holders of the company. तो शेयर होल्डर्स को क्या मिलता है? याद रखना दोस्तों, हमेशा शेयर होल्डर्स को डिविडेंड मिलता है। अब इसमें एक और क्वेश्चन बन सकता है, कौन सा ऐसा शेयर होल्डर होता है जिसको फिक्स डिविडेंड मिलता है? पॉइंट टू बी नोटेड, कौन सा ऐसा शेयर होल्डर होता है जिसको फिक्स डिविडेंड मिलता है? तो उसको हम कहते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर। किसको फिक्स डिविडेंड मिलता है? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को फिक्स डिविडेंड मिलता है। और अगर हम बात करें इक्विटी शेयर होल्डर की तो इसको फ्लक्चुएटिंग डिविडेंड मिलता है। हो सकता है इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड मिले, हो सकता है ना भी मिले, लेकिन प्रेफरेंस शेयर होल्डर को एक फिक्स डिविडेंड मिलता है। अगर कंपनी डिक्लेयर करती है कि हम इस साल डिविडेंड देंगे तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को हमेशा फिक्स डिविडेंड मिलेगा। अगला है question number seven, transfer of shares in the company is. किसी भी कंपनी में शेयर का ट्रांसफर कैसा होता है? तो किसी भी कंपनी में शेयर का ट्रांसफर फ्री होता है। That means company shares are freely transferable. लेकिन अगर हम बात करें स्पेसिफिकली प्राइवेट कंपनी की, तो प्राइवेट कंपनी में शेयर्स के ट्रांसफर पे रिस्ट्रिक्शन होता है। क्या होता है? शेयर्स के ट्रांसफर पे रिस्ट्रिक्शन होता है। लेकिन अगर हम बात करें नॉर्मली पब्लिक कंपनी की, तो पब्लिक कंपनी के केस में शेयर के ट्रांसफर पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है, हंड्रेड परसेंट अप्रूव होता है, हंड्रेड परसेंट फ्री होता है। अगर कोई भी इंसान अपने शेयर को ट्रांसफर करना चाहता है इन पब्लिक कंपनी तो आसानी से कर सकता है, लेकिन in private company there are some restrictions, यानी प्राइवेट कंपनियों में कुछ प्रतिबंध होते हैं कि अगर आपको शेयर्स ट्रांसफर करने हैं तो कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो क्वेश्चन का आंसर हम पब्लिक कंपनी के हिसाब से देंगे, क्योंकि नॉर्मली जो कंपनी होती है ना, कंपनी का मतलब पब्लिक कंपनी से ही होता है। जब आप कंपनी का डिफिनीशन पढ़ते हैं तो उसमें जितने भी फीचर्स आप पढ़ते हैं वो पब्लिक कंपनी के फीचर से ही मैच करते हैं। यानी जितने भी आंसर्स आपको कंपनी के लिए पूछे जाएँगे वो आप कम प्राइवेट कंपनी के हिसाब से नहीं, पब्लिक कंपनी के हिसाब से देंगे। अगला है question number eight, certificate of commencement of business is not required by. Hindi में व्यापार प्रारंभ करने का प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है, तो certificate of commencement of business की आवश्यकता केवल पब्लिक कंपनी को पड़ती है, प्राइवेट कंपनी को नहीं पड़ती है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन सही हो जाएगा प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी को certificate of commencement of business की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। प्राइवेट कंपनी बिना certificate of commencement of business के भी बिजनेस स्टार्ट कर सकता है।
अगला question number nine, the section of alteration of articles of association is, Hindi में पार्षद सीमा नियमों के परिवर्तन की धारा कौन सी है? तो अगर हम बात करें पार्षद सीमा नियमों के, अच्छा ये पार्षद सीमा नियम नहीं होगा, यहाँ पे गलत हो गया, ये होना चाहिए पार्षद अंतर नियम। तो पार्षद अंतर नियमों की जो परिवर्तन की धारा है वो है आपकी सेक्शन नंबर 14, धारा 14। धारा 14 में पार्षद अंतर नियमों के परिवर्तन के बारे में बताया गया है, alteration of articles of association के बारे में बताया गया सेक्शन 14 में। कहाँ बताया गया दोस्तों? सेक्शन 14 में। अगला question number 10, minimum number of directors in private limited companies. तो हमने आपको पहले ही बता रखा है कि स्पेशल वीडियो बनाया था प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी पे कि कितने डायरेक्टर्स होते हैं, कितना कैपिटल होता है, कितने मेंबर्स होते हैं, सब कुछ हमने आपको डिटेल में बताया। ये यूट्यूब पे भी लेक्चर अपलोड है और सारथी वाले बच्चों को तो स्पेशल एमसीक्यूज भी कराया गया है इस टॉपिक से रिलेटेड। तो मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में वो कौन से हैं, वो कितने होते हैं? तो वो दो होते हैं। अगर हम बात करें प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में तो मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स दो होते हैं, लेकिन अगर हम बात करें पब्लिक लिमिटेड कंपनी में तो मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स तीन होते हैं। ध्यान से, पब्लिक लिमिटेड कंपनी में मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स यानी पब्लिक लिमिटेड कंपनी में निदेशकों की न्यूनतम संख्या तीन होती है, लेकिन अगर हम बात करें प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में तो निदेशकों की संख्या दो होती है। और अगर हम बात करें वन पर्सन कंपनी में तो वन पर्सन कंपनी में डायरेक्टर्स यानी निदेशकों की संख्या एक होती है मिनिमम या मैक्सिमम, मैक्सिमम सॉरी मिनिमम एक होती है और मैक्सिमम फिफ्टीन हो सकती है। याद रखिएगा कि किसी भी कंपनी में, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो, पब्लिक कंपनी हो या वन पर्सन कंपनी हो, मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स पंद्रह तक हो सकते हैं, लेकिन minimum number of directors differ करता है। वन पर्सन कंपनी में मिनिमम एक डायरेक्टर होना चाहिए, प्राइवेट कंपनी में मिनिमम दो डायरेक्टर्स होने चाहिए और पब्लिक कंपनी में मिनिमम तीन यानी थ्री डायरेक्टर्स होने चाहिए। अगला question number eleven, an illegal association means. अब यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है, मैं आपको बताता हूँ। कंपनीज एक्ट कहता है अगर कोई भी एसोसिएशन है जिसमें जो एक पार्टनरशिप के तौर पर रन कर रहा है और उसमें 50 से अधिक पार्टनर्स हैं, that means the association having more than 50 persons and it is registered as a partnership, it shall be considered as an illegal association. यानी कंपनीज एक्ट के हिसाब से कोई भी पार्टनरशिप एसोसिएशन जिसमें 50 से अधिक मेंबर्स होते हैं उसे हम इलीगल एसोसिएशन कहते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन वैसे होना तो सी चाहिए, लेकिन यहाँ पे एक गलती है। यहाँ पे गलती क्या है, यहाँ पे 20 की जगह पे 50 पार्टनर्स होना चाहिए, ठीक है, 50 पार्टनर्स यहाँ पे होना चाहिए, जो आपकी यूनिवर्सिटी में के द्वारा गलती किया गया। कुछ क्वेश्चंस आपको गलत भी दिए गए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं। Question number 12, the life insurance corporation is an example of. तो हमने आपको बता ही दिया है, एल आई सी, सेबी, ये सभी के सभी किसके एग्जाम्पल हैं? ये सभी के सभी स्टेट्यूटरी कंपनी के एग्जाम्पल हैं। आरबीआई किसका एग्जाम्पल है? आरबीआई भी एक स्टेट्यूटरी कंपनी का एग्जाम्पल है, क्योंकि आरबीआई, आरबीआई एक्ट 1934 से बनाया गया था। किससे बनाया गया था? आरबीआई, आरबीआई एक्ट 1934 से बनाया गया था। तो हमेशा याद रखना दोस्तों, जितनी भी कंपनीज किसी पार्लियामेंट के स्पेशल एक्ट से बनाई जाती हैं, यानी संसद के किसी विशेष कानून से बनाई जाती हैं, उन कंपनियों को हम स्टेट्यूटरी कंपनी यानी वैधानिक कंपनी का दर्जा देते हैं। तो इसका हो जाएगा बी, that is वैधानिक कंपनी, स्टेट्यूटरी कंपनी। अगला question number 13, a company which controls another company is known as. ऐसी कंपनी जो किसी दूसरी कंपनी को नियंत्रित करती है, ध्यान से, ऐसी कंपनी जो दूसरी कंपनी को कंट्रोल करती है उस कंपनी को हम क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा, ऐसी कंपनी जो दूसरी कंपनी को कंट्रोल करती है उसे हम होल्डिंग कंपनी कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल रिलायंस एक होल्डिंग कंपनी है और रिलायंस का एक छोटा कंपनी है रिलायंस स्मार्ट बाजार, तो इसकी सब्सिडरी कंपनी होगी। ध्यान से क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि अगर कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी के द्वारा कंट्रोल की जा रही है तो उस कंपनी को हम क्या कहेंगे? तो अगर कोई कंपनी किसी दूसरी कंपनी के द्वारा कंट्रोल की जा रही है तो उसे हम कहेंगे सब्सिडरी कंपनी, और जो कंपनी उस कंपनी को कंट्रोल कर रहा है उसे हम कहेंगे होल्डिंग कंपनी। जैसे रिलायंस होल्डिंग कंपनी है और स्मार्ट बाजार सब्सिडरी कंपनी है, क्योंकि रिलायंस स्मार्ट बाजार को कंट्रोल कर रहा है और स्मार्ट बाजार जो है वो रिलायंस के अंदर आ रहा है, इसलिए रिलायंस होल्डिंग कंपनी हो गया और स्मार्ट बाजार एक सब्सिडरी कंपनी हो गया। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका ऑप्शन हो जाएगा question option number D, that is holding company. अगला question number 14, private company can not accept deposit from. तो हमने आपको बताया है प्राइवेट कंपनी कभी भी पब्लिक से डील नहीं कर सकती है। तो प्राइवेट कंपनी क्या नहीं कर सकती है? प्राइवेट कंपनी कभी भी जनरल पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। किससे एक्सेप्ट नहीं कर सकती है? प्राइवेट कंपनी जनरल पब्लिक यानी सामान्य जनता से कभी भी डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। अगला question number 15, promoter is a person. Promoter कौन सा इंसान होता है? तो प्रमोटर एक ऐसा इंसान होता है जो कंपनी के गठन के लिए आवश्यक प्रारंभिक कार्य करता है। क्या करता है? जो कंपनी के गठन के लिए एक आवश्यक प्रारंभिक कार्य करता है। हिंदी में, इंग्लिश में देखते हैं, promoter is a person who does necessary preliminary work incidental to the formation of the company. यानी प्रमोटर एक ऐसा इंसान होता है जो कंपनी को बनाने के लिए जितने भी प्रीलिमिनरी वर्क्स होते हैं उनको करता है। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला question number 16, a company must have registered office within how many days of incorporation. यानी कंपनी के रजिस्ट्रेशन के कितने दिन के अंदर उसके पास एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए? तो कंपनी के रजिस्ट्रेशन के 30 दिन के अंदर एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए। याद रखना दोस्तों, कंपनी के रजिस्ट्रेशन के 30 दिन के अंदर, 30 डेज के अंदर उस कंपनी के पास एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए। अगला question number 17, for alteration of objects clause of memorandum it is essential to pass. अगर आप अल्ट्रेशन कर रहे हैं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के ऑब्जेक्ट क्लॉज का, दोस्तों आपको पता होगा कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में अलग-अलग क्लॉज होते हैं, object clause, liability clause, subscription clause, member clause. उसमें से अगर आप ऑब्जेक्ट क्लॉज में कोई परिवर्तन करना चाहते हैं, कोई ऑल्ट्रेशन करना चाहते हैं, तो आपको कौन सा रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है? तो आपको पास करना पड़ता है स्पेशल रेजोल्यूशन, क्योंकि आप कंपनी का ऑब्जेक्ट ही बदल रहे हैं, आप कंपनी का उद्देश्य बदल रहे हैं। That's why आपको शेयर होल्डर्स का 75% फेवर में वोट लेना पड़ता है। क्या लेना पड़ता है आपको? शेयर होल्डर्स का 75% फेवर में वोट लेना पड़ता है, तभी आप इस काम को कर सकते हैं, तभी आप अपने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के ऑब्जेक्ट क्लॉज को चेंज कर सकते हैं, ऑल्टर कर सकते हैं। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका ऑप्शन हो जाएगा विशेष संकल्प यानी स्पेशल रेजोल्यूशन। अगला है question number 18, the charter of a company is its. Company का चार्टर डॉक्यूमेंट किसे कहते हैं? तो हमने आपको बार बार बताया कंपनी का जो चार्टर डॉक्यूमेंट होता है वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होता है। क्या होता है? मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन यानी पार्षद सीमा नियम। जो आपकी कंपनी का एमओए डॉक्यूमेंट होता है, this is the charter document of the company. अगला question number 19, articles of association are subordinate to. तो हमने आपको बताया है जो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन है वो काम करते हैं, उनमें जो भी प्रोविजंस लिखे जाते हैं वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और कंपनीज एक्ट के हिसाब से लिखे जाते हैं। यानी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन कैसे काम करेगा वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के हिसाब से और कंपनीज एक्ट के हिसाब से काम करेगा। उसमें जो भी चीज़ें लिखी जाएंगी वो एमओए के हिसाब से और कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से होनी चाहिए। हिंदी में देख लेते हैं। पार्षद अंतर नियम के अधीनस्थ है, किसके अधीनस्थ है? तो पार्षद अंतर नियम कंपनी अधिनियम और एमओए के अधीनस्थ है, यानी पार्षद सीमा नियम और कंपनी अधिनियम के अधीनस्थ है। अगला question number 20, articles of association must be signed by. जो आपकी कंपनी का आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन है वो उसको किसके द्वारा साइन किया जाता है? तो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन कंपनी के सभी के सभी जो सब्सक्राइबर्स होते हैं उनके द्वारा साइन किया जाता है। तो all the subscribers of memorandum of association, जो लोग एमओए को साइन करेंगे वही लोग एओए को भी साइन करने चाहिए। अगला है question number 21, a prospectus is. Prospectus क्या है? आपने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में पढ़ा होगा, एग्जाम्पल में हमने आपको बताया भी है कि प्रोस्पेक्टस एक इनविटेशन टू ऑफर होता है। क्या होता है? प्रोस्पेक्टस एक इनविटेशन टू ऑफर होता है, यानी प्रस्ताव के लिए एक निमंत्रण होता है। प्रोस्पेक्टस ऑफर नहीं है दोस्तों, हमेशा याद रखिएगा, prospectus is not an offer, prospectus is just an invitation to offer. अगला question number 22, red herring prospectus is issued by. अब इस क्वेश्चन में आप सभी को कंफ्यूजन होगा, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस कौन कब इशू करती है कंपनी? तो रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस दो प्रकार का होता है। एक होता है ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस यानी डीआरएचपी, क्या कहते हैं? ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। और एक होता है final red herring prospectus. Draft red herring prospectus एक ऐसा प्रोस्पेक्टस होता है जो कंपनी सेबी को देती है और सेबी से कहती है कि देखिए क्या ये चीज़ें जो हमने प्रोस्पेक्टस में लिखी हैं वो सही है या गलत है। फिर उसके बाद से सेबी कुछ उसमें से चीज़ें ऑल्टर करता है, कुछ सजेशंस देता है और कंपनी उन सजेशंस को इनकॉर्पोरेट करती है, उन सजेशंस को मानती है और फिर एक नया प्रोस्पेक्टस बनाती है। इसको हम कहते हैं फाइनल रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस और यही प्रोस्पेक्टस पब्लिक को इशू किया जाता है। तो अगर हम देखें इसका आंसर, तो वैसे इसका आंसर कहीं सही नहीं दिया है, इसका आंसर सही दिया ही नहीं है आपके सभी ऑप्शंस पे, लेकिन फिर भी एक ऑप्शन थोड़ा सा अप्रोप्रिएट है। Red herring prospectus is issued by listing company. जो रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस होता है वो एक लिस्टेड कंपनी इशू करती है बिफोर इशू ऑफ शेयर, क्योंकि जब शेयर इशू नहीं हुआ है उसके पहले वो सेबी को देती है। कौन सा प्रोस्पेक्टस देती है? Draft red herring prospectus. अब क्योंकि आप लोग बीकॉम के स्टूडेंट हैं इसलिए आपको थोड़ा सा कम पढ़ाया जाता है, और जो भी रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस की डिटेल भी चीज़ें हैं वो आप तब पढ़ पाएंगे जब सीए या सीएस करेंगे, वो कंपनी लॉ के बच्चों को पता होगा। तो ड्रॉफ्ट जो आपका रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है आपको यही याद रखना है, एक लिस्टेड कंपनी इशू करती है बिफोर इशू ऑफ शेयर, और किसको इशू करती है, सेबी को, यानी securities exchange board of India को इशू करती है। हिंदी में देख लेते हैं, रेड हेरिंग प्रवि प्रविरण जारी किया जाता है, तो रेड हेरिंग प्रविरण जो है वो जारी किया जाता है अंश जारी करने से पहले कंपनी लिस्टिंग के समय। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं question number thirteen, information memorandum filed along with self prospectus shall be valid for a period of. Hindi में स्वसूची पत्र के साथ भरा गया सूचना ज्ञापन की अवधि के लिए वैध होगा। यानी इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम अगर आप फाइल कर रहे हैं सेल्फ प्रोस्पेक्टस के साथ तो वो कब तक वैलिड होगा? तो वो वैलिड होगा तब तक जब तक प्रोस्पेक्टस वैलिड होगा, यानी जब तक प्रोस्पेक्टस वैलिड होगा तब तक आपका इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम भी वैलिड होगा। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए that is prospectus. अगला question number twenty four, a prospectus must be signed with within how many days of delivering its copy to ROC for registration. Hindi में एक सूची पत्र को देने के कितने दिन के अंदर पंजीकरण के लिए आरओसी को इसकी छाया प्रति देने के साथ, मतलब इसमें यह कहा जा रहा है कि जब आप कंपनी आरओसी को कॉपी ऑफ रजिस्ट्रेशन देते हैं उसके अंदर, उसके कितने दिनों के अंदर आपको प्रोस्पेक्टस को इशू कर देना है। फॉर एग्जांपल इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, ये कहा जा रहा है कि आपने एक प्रोस्पेक्टस इशू करना है, ठीक है, लेकिन ये प्रोस्पेक्टस आप तभी इशू कर सकते हैं जब आप इसकी कॉपी, इस प्रोस्पेक्टस की कॉपी आरओसी को सबमिट करें। तो आपने जिस दिन आरओसी को उसकी कॉपी सबमिट की है उसके कितने दिन के अंदर आप उस प्रोस्पेक्टस को पब्लिक को इशू कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें, पब्लिक को इशू करने के टाइम पीरियड की तो वो होगा 90 डेज, यानी जिस दिन आपने आरओसी को वो उसकी कॉपी, प्रोस्पेक्टस की कॉपी डिलीवर कर दी है उसके 90 दिन के अंदर आपको वो प्रोस्पेक्टस पब्लिक को इशू करना होता है। इसका 90 डेज यानी 90 दिन हो जाएगा। अगला question number 25, sweat equity shares can be issued by. Sweat equity shares कैसे इशू होते हैं? तो याद रखना हमेशा स्वेट इक्विटी शेयर्स हमेशा स्पेशल रेजोल्यूशन को पास करने के बाद इशू होते हैं। हिंदी में विशेष संकल्प को पास करने के बाद ही आप स्वेट इक्विटी शेयर्स यानी, अ, ऐसे शेयर्स जो आप कंपनी के ऐसे लोगों को देते हैं जो कंपनी को कोई इंटेलेक्चुअल हेल्प करते हैं, कंपनी को किसी भी प्रकार से फिजिकल या इंटेलेक्चुअल हेल्प करते हैं, उन इंसान को आप स्वेट इक्विटी शेयर दे सकते हैं। जैसे कंपनी के डायरेक्टर्स को भी आप स्वेट इक्विटी शेयर दे सकते हैं, आप कंपनी के एम्प्लॉयज़ को भी स्वेट इक्विटी शेयर दे सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं question number 26, share warrants can be issued by. Share warrants कौन इशू कर सकता है? तो हमेशा याद रखना दोस्तों, शेयर वारंट्स केवल पब्लिक कंपनी इशू कर सकती है, यानी सार्वजनिक कंपनी इशू कर सकती है। शेयर वारंट कभी प्राइवेट कंपनी इशू नहीं कर सकती है, निजी कंपनी जारी नहीं कर सकती है। शेयर वारंट केवल सार्वजनिक कंपनी यानी पब्लिक कंपनी जारी कर सकती है।
अगला है when did Companies Act 2013 come into force. Companies Act 2013 force में कब आया था? तो कंपनीज एक्ट 2013 फोर्स में आया था फ्रॉम ट्वेंटी अगस्त 2013। 20 अगस्त 2013 के बाद जो आपका कंपनी अधिनियम 2013 है वो लागू हो गया था। अगला question number 28, Companies Act 2013 consist of how many sections. ये क्वेश्चन पूछा गया है कि कंपनीज एक्ट 2013 में कितने सेक्शन, सेक्शंस हैं। तो कंपनीज एक्ट 2013 में अगर हम सेक्शंस की बात करें तो 470 सेक्शंस हैं, यानी 470 सेक्शंस हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? D, that is 470 sections. अगला है question number 29, the first director of a public company are appointed by. Company का जो फर्स्ट डायरेक्टर होता है वो कौन अपॉइंट करता है? तो कंपनी का जो फर्स्ट डायरेक्टर होता है वो अपॉइंट करता है share holder in general meeting. जितने भी आपके कंपनी के शेयर होल्डर्स होते हैं वो जनरल मीटिंग में आपकी कंपनी का पहला निदेशक यानी फर्स्ट डायरेक्टर अपॉइंट करते हैं। अगला question number 30, under section 149 of Companies Act 2013 every company shall have how many women director. यानी सेक्शन 149 के हिसाब से हर कंपनी के पास कितनी वुमेन डायरेक्टर्स होनी चाहिए। पहली चीज़ तो हर कंपनी के पास वुमेन डायरेक्टर्स होनी ही नहीं चाहिए, ऐसा कोई कंपल्सन ही नहीं है। हर लिस्टेड कंपनी के पास वुमेन डायरेक्टर होना चाहिए। और भी कुछ प्रोविजंस हैं जो टर्नओवर को लेके हैं और शेयर कैपिटल को लेके हैं, वो हम डिस्कस कर चुके हैं आपके साथ। लेकिन यहाँ पे बस इतना याद रखना है कि 149 सेक्शन के हिसाब से हर लिस्टेड कंपनी के पास कम से कम एक वुमेन डायरेक्टर होनी चाहिए। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? A, that is one women director. Hindi में देख लेते हैं, कंपनी अधिनियम दो, 2013 की धारा एक सौ उनचास के तहत प्रत्येक लिस्टेड कंपनी में कितनी महिला निदेशक होगी? तो प्रत्येक लिस्टेड कंपनी में कम से कम एक महिला निदेशक होगी। अगला है question number 31, registration of company is. तो ये तो आप बच्चों का क्वेश्चन है, आपने क्लास 11 से ही इसको पढ़ा है। कंपनी का रजिस्ट्रेशन हमेशा कंपलसरी होता है, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो, पब्लिक कंपनी हो, वन पर्सन कंपनी हो, गवर्नमेंट कंपनी हो, कोई भी कंपनी हो, हर एक कंपनी पहले रजिस्ट्रेशन ऑब्टेन करती है आरओसी से, उसके बाद ही वो बिजनेस स्टार्ट कर सकती है, उसके बाद ही उसको लीगल रिकॉग्निशन मिल सकता है। तो हिंदी में देख लेते हैं, कंपनी का पंजीकरण कैसा होता है? तो कंपनी का पंजीकरण अनिवार्य होता है, बिना पंजीकरण के कोई भी कंपनी बन नहीं सकती है। अगला question number 32, which of the following is the feature of registered company. इसमें से कौन सा रजिस्टर्ड कंपनी का फीचर है? हिंदी में एक पंजीकृत कंपनी के निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? तो आपने पढ़ा होगा जो भी कंपनी होती है उसके पास ये तीनों के तीनों फीचर्स होते हैं, चाहे हम लिमिटेड लायबिलिटी की बात करें, परपेचुअल सक्सेशन की बात करें, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स की बात करें। हिंदी में शेयर का हस्तांतरण, अस्थायी उत्तराधिकार, सीमित दायित्व, ये सभी के सभी एक कंपनी की विशेषताएं होती हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, that is उपयुक्त सभी, that is all of the above. अगला question number 33, the maximum number of members to form a public limited company is. किसी भी पब्लिक लिमिटेड कंपनी को फॉर्म करने के लिए मैक्सिमम कितने मेंबर्स की आवश्यकता होती है? तो किसी भी पब्लिक लिमिटेड कंपनी को फॉर्म करने के लिए मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स पे कोई लिमिट नहीं है। मिनिमम सात मेंबर्स रिक्वायर्ड होते हैं किसी भी पब्लिक कंपनी को बनाने के लिए और मैक्सिमम मेंबर्स इनफाइनाइट हो सकते हैं। और अगर हम बात करें प्राइवेट कंपनी की, तो प्राइवेट कंपनी में ध्यान रखिएगा दोस्तों, मिनिमम दो मेंबर्स होने चाहिए और मैक्सिमम दो सौ। यानी प्राइवेट कंपनी में मिनिमम पे भी लिमिट है और मैक्सिमम पे भी लिमिट है, लेकिन पब्लिक कंपनी में केवल मिनिमम पे लिमिट है, मैक्सिमम पे कोई लिमिट नहीं है। Maximum infinite number of members हो सकते हैं, लेकिन याद रखना आप minimum number of members in a public company should be seven and minimum number of members in a private company should be two and maximum number of members in a private company should be two hundred. अगला question number thirty four, the document not required to be filed with the registrar of company at the time of incorporation of a public companies. कौन सा ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो आरओसी के पास आपको सबमिट नहीं करना पड़ता है, फाइल नहीं कर पाता, करना पड़ता है जब आप कंपनी का रजिस्ट्रेशन करने जाते हैं तो? तो वो डॉक्यूमेंट है statement in lieu of prospectus, क्योंकि प्रोस्पेक्टस आपको तब फाइल करना होता है जब आप कंपनी के शेयर्स को इशू करते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए प्रोस्पेक्टस को फाइल करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। बाकी मेमोरेंडम फाइल करना पड़ता है और उसी के पास रजिस्ट्रेशन के लिए आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन भी फाइल करना पड़ता है और ई फॉर्म ऑफ डीआईआर डायरेक्टर्स का जो आज तो हमारे देश में डीन आ गया है, डायरेक्टर्स आइडेंटिफिकेशन नंबर, पहले डीआईआर का कंसेप्ट हुआ करता था, अभी डिन है। तो director identification number, articles of association और एक डिक्लेरेशन और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, ये तीनों चीज़ें, चारों चीज़ें तो आपको फाइल करनी पड़ती हैं, लेकिन statement in lieu of prospectus registration के लिए नहीं, लिस्टिंग के लिए फाइल करना पड़ता है। तो इसका, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका ऑप्शन हो जाएगा D, that is statement in lieu of prospectus. Hindi में भी देख लेते हैं। एक सार्वजनिक कंपनी के निगमन के समय कंपनियों को के रजिस्ट्रार के पास भरे जाने वाले कौन से दस्तावेज की आवश्यकता नहीं है? तो वो हो जाएगा आपका लास्ट वाला, कौन सा है? प्रविवरण के स्थान पर विवरण। जो आपका प्रोस्पेक्टस होता है उसके स्थान पे आप विवरण इशू करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है, क्योंकि ये आप रजिस्ट्रेशन के लिए जा रहे हैं आरओसी के पास, आप लिस्टिंग के लिए नहीं जा रहे हैं। अगला question number thirty five, a transfer of electronic share to be valid must be registered with. अगर आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शेयर का ट्रांसफर करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक शेयर कहाँ रजिस्टर होना चाहिए? तो अगर आप इलेक्ट्रॉनिक शेयर्स की बात करते हैं तो आपको याद होगा, आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, फाइनेंशियल जो आपका बिजनेस स्टडीज़ का सेकंड पार्ट था उसमें था फाइनेंशियल मार्केट, उसमें आपको डिपॉजिटरी के बारे में पढ़ाया गया था, जिसमें ये कहा गया था कि डिपॉजिटरी जो होती है वो आपके शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होल्ड करती है। ऐसा कंसेप्ट नहीं है। देखिए, जब कंपनी शेयर्स इशू करती है ना, तो कंपनी शेयर्स डिपॉजिटरी को इशू नहीं करती है, कंपनी शेयर्स पहली बार कस्टोडियन को इशू करती है।
कस्टोडियन के पास फिजिकल शेयर जाते हैं, फिर ये जो फिजिकल शेयर्स होते हैं ये कस्टोडियन डिपॉजिटरी को इंटीमेट कर देता है कि मेरे पास फिजिकल शेयर्स आ गए हैं, अब तुम इन फिजिकल शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक में कन्वर्ट कर दो। और उसके बाद से जो इलेक्ट्रॉनिक शेयर्स होते हैं वो डिपॉजिटरी के पास ही हो जाते हैं, डिपॉजिटरी ही होल्ड करने लगती है, ठीक है। तो कंपनी का जो इलेक्ट्रॉनिक शेयर है वो वैलिड तब माना जाएगा ट्रांसफर के लिए जब वो रजिस्टर्ड है डिपॉजिटरी के पास, ठीक है। हिंदी में इलेक्ट्रॉनिक शेयरों को वैध होने के लिए पंजीकृत होना पड़ता है डिपॉजिटरी में। अब ये हम कंसेप्ट ज़्यादा डिटेल में नहीं बता, बता सकते क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ऑलरेडी ये काफ़ी लंबा हो चुका है, आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों किस लेवल के क्वेश्चंस हैं, कितने डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस कुछ बच्चों को तो पल्ले ही नहीं पड़ रहे होंगे, इसलिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि जाइए चुपचाप से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है Target Gurukul Mobile App का, वहाँ से ऐप डाउनलोड करिए, साथ ही ज्वाइन करिए और देखिए किस प्रकार से आपको वही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में मिलेंगे जो क्वेश्चंस आप सारथी में पढ़ के जाएंगे हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। अगला question number thirty six, any person may become a member of a company by. कोई भी इंसान कंपनी में मेंबर कैसे बन सकता है? तो कोई भी इंसान कंपनी में मेंबर, मेंबर बन सकता है एग्रीमेंट इन राइटिंग के माध्यम से, यानी एक लिखित समझौते के माध्यम से, getting his name entered in the register of member, यानी अपना नाम पंजीकृत सदस्य में दर्ज करा के, या फिर on registration of transfer of shares in his name, यानी शेयरों के हस्ता हस्तांतरण के पंजीकरण पर सदस्य का नाम होना। मतलब ये कहा जा रहा है कि अगर आप किसी भी कंपनी में मेंबर बनना चाहते हैं तो आप इसमें से किसी भी तरीके से मेंबर बन सकते हैं। आप एग्रीमेंट करके मेंबर बन सकते हैं, आप अपना नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में दर्ज करवा के मेंबर बन सकते हैं, और आप अपना शेयर खरीद के भी, कंपनी का शेयर खरीद के भी आप मेंबर बन सकते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? D, that is all of the above. इन सभी तरीकों से एक इंसान कंपनी में मेंबर बन सकता है। अगला question number thirty seven, the amount payable in application money shall not be less than. कितना अमाउंट कम से कम एप्लीकेशन मनी पे पे होना चाहिए? तो जो मिनिमम अमाउंट प्रेस्क्राइब किया गया है कंपनीज एक्ट में to be payable on application money वो है five percent of nominal value of share. यानी अगर शेयर सौ रुपये का है तो कम से कम पाँच रुपये तो एप्लीकेशन पे ही आ जाना चाहिए, इससे कम नहीं। एप्लीकेशन पे कम से कम पाँच रुपये यानी कम से कम पाँच परसेंट तो आ ही जाना चाहिए। हिंदी में आवेदन की देय राशि कम नहीं होनी चाहिए, तो आवेदन की देय राशि अंकित मूल्य से पाँच परसेंट कम नहीं होनी चाहिए। अंकित मूल्य का जो पाँच परसेंट है उससे कम नहीं होना चाहिए। किसका राशि? आवेदन का राशि यानी एप्लीकेशन मनी। अगला question number thirty eight, which of the following can issue a prospectus. इसमें से कौन सा प्रोस्पेक्टस इशू कर सकता है? तो ये भी चीज़ हमने आपको बार बार बताई है कि प्रोस्पेक्टस हमेशा पब्लिक कंपनी इशू कर सकती है, क्योंकि पब्लिक कंपनी के पास ही अधिकार होता है पब्लिक को शेयर इशू करने का, और प्रोस्पेक्टस ही एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके माध्यम से हम पब्लिक को शेयर इशू कर सकते हैं। अब क्योंकि केवल पब्लिक कंपनी के पास अधिकार है पब्लिक को शेयर इशू करने का, इसलिए पब्लिक कंपनी के पास ही अधिकार है केवल प्रोस्पेक्टस इशू करने का। हिंदी में इनमें से कौन सा प्रविवरण जारी कर सकता है? तो एक सार्वजनिक कंपनी ही प्रविवरण जारी कर सकता है।
अगला question number thirty nine, there must be at least dash month interval between two calls. दो कॉल्स के बीच में यानी दो याचनाओं के बीच में कम से कम कितने महीनों का अंतराल होना चाहिए? तो अगर हम बात करें दो याचनाओं के बीच में अंतराल की, तो कम से कम एक महीने यानी थर्टी डेज का अंतराल होना चाहिए विद इन टू कॉल्स। अगर आप दो कॉल कर रहे हैं, कॉल का मतलब क्या है यहाँ पे? कॉल का मतलब आपने पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में accounting for share capital chapter में, जब आप शेयर्स इशू करते हैं, मान लीजिए आपका शेयर दस रुपये का है, तो आप एक ही साथ पूरा पैसा नहीं मंगाते हैं, आप पैसा इंस्टॉलमेंट पे मंगाते हैं। पहले पैसा कुछ एप्लीकेशन पे मंगाते हैं, फिर कुछ अलॉटमेंट पे मंगाते हैं, फिर आप कुछ फर्स्ट कॉल पे मंगाते हैं, फिर कुछ सेकंड कॉल पे मंगाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कंपनी हमेशा पैसा जो मंगा रही है वो इंस्टॉलमेंट में ही मंगाए। कंपनी पैसा लमसम में भी मंगा सकती है, लेकिन जनरली कंपनी ऐसा ही करती है, क्योंकि कंपनी को जिस हिसाब से पैसे की नीड होती है उस हिसाब से उस शेयर होल्डर से पैसे की डिमांड करती है। तो अगर कोई कंपनी है जो दस रुपये का शेयर इशू की है और वो एप्लीकेशन मनी एक रुपया मांग ली है, उसके बाद उसको कितने टाइम पीरियड के अंदर दूसरा कॉल मानना, मांगना पड़ेगा? तो कम से कम तीस दिन के अंदर उसको दूसरा कॉल मांगना पड़ेगा। ठीक है, तो दो कॉल्स के बीच में जो मिनिमम गैप होना चाहिए, application allotment first call second call के बीच में कितना होना चाहिए? मिनिमम थर्टी डेज का ही गैप होना चाहिए। मैक्सिमम कितना भी हो सकता है, लेकिन मिनिमम थर्टी डेज का गैप होना चाहिए। अगला है share capital of a company usually means. Company का जो शेयर कैपिटल है उसका मतलब क्या है? तो कंपनी के शेयर कैपिटल में इक्विटी शेयर्स भी आते हैं और प्रेफरेंस शेयर्स भी आते हैं। हमेशा याद रखिएगा, शेयर कैपिटल में कंपनी का इक्विटी शेयर भी आता है, कंपनी का प्रेफरेंस शेयर भी आता है। ऐसा नहीं है कि शेयर कैपिटल में केवल कंपनी का इक्विटी शेयर आता है, कंपनी का इक्विटी शेयर भी आता है और कंपनी का प्रेफरेंस शेयर, ये दोनों का दोनों शेयर कैपिटल में आता है। तो that's it for this lecture. ये था आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन, जिसमें हमने चालीस के चालीस क्वेश्चन सॉल्व किए। लेकिन एक चीज़ हम आपको जाते जाते बताना चाहेंगे कि आपका ये जो सेमेस्टर एग्जाम होने वाला है, जिसके लिए आप सभी लोग तैयारी कर रहे हैं, उसमें चालीस एमसीक्यूज नहीं पचास एमसीक्यूज पूछे जाने वाले हैं और एक एमसीक्यूज की वेटेज जो होगी 1.5 मार्क्स होगी, यानी आपको टोटल 75 मार्क्स मिलने वाला है। तो दोस्तों ये जो 75 नंबर हैं आपके बहुत कीमती हैं हर सब्जेक्ट के। तो जाइए बिना सोचे समझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया Target Gurukul Mobile App का, वहाँ से ऐप डाउनलोड करिए, सारथी को ज्वाइन करिए और आपके जो पचहत्तर नंबर है, पचहत्तर में से डेफिनेटली सत्तर नंबर तो आपके हो ही जाएंगे केवल सारथी में, अगर आपने सारे कंटेंट्स पढ़े हैं तो डेफिनेटली हमारा ये वादा है। That's it, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में पूरी ऊर्जा के साथ।